बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी ही लंबे ब्रेक के बाद मैं आपके सामने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक टॉपिक लेकर आया हूँ जिसका नाम है प्रिपरेशन ऑफ ईथर। मैं अपनी तरफ से नहीं लाया, मुझे किसी ने कहा कि यार ये अच्छे से समझा दें। और लास्ट आपको याद होगा कि हमने preparation of alcohol, preparation of phenol, conversion of an alcohol to sulfonate ester to make it good leaving group, और साथ ही साथ स्टीरियो केमिस्ट्री इन सब की हमने पढ़ी थी। ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। अगर आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, पढ़ना चाहते हैं या पढ़ेंगे फ्यूचर के अंदर, और आपको ये लैंग्वेज समझ में आती है जिसमें मैं बात कर रहा हूँ, या चाहे आप उर्दू हो चाहे आप हिंदी हो, जो भी हो, अगर आपको ये लैंग्वेज समझ में आ रही है तो ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़्यादा ही फ़ायदेमंद थे। और इसके अंदर एज अ स्टूडेंट मैंने उन सारी बातों को क्लियर किया है जो एक स्टूडेंट के जहन में आती हैं, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट हूँ, ठीक है। और इस बात से मुझे एक बात ये थी कि मैंने जो लंबा इतना सारा ब्रेक आ गया, तो इसके अंदर भी वजह यही थी कि मेरी रूटीन काफ़ी टफ चल रही थी। अगर आप चाहते हैं कि मैं अपनी रूटीन को आपके सामने लाऊं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, तो इंशाल्लाह मैं आपके सामने एक अच्छी सी इसके ऊपर एक lecture बना दूँगा। तो चलिए अपने टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं। टॉपिक का नाम मैंने बताया प्रिपरेशन ऑफ ईथर, ठीक। अच्छा, इसके अब कई सारे तरीके हैं, लेकिन आज मैं सिर्फ एक तरीके को या एक way of one way of preparation को मैं आपके सामने डिस्क्राइब करूंगा स्मूथ वे के अंदर। तो इंशाल्लाह आपको अगर ये समझ में आ गया ना, तो नेक्स्ट जो इसी पर डिपेंड करता है और लास्ट वो भी इसी पर डिपेंड करता है। तीन तरीके हैं इसके। पहला आज हम पढ़ेंगे और वो बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और उसके अंदर जितनी चीज़ें आएंगी उन सारी चीज़ों को मैं डिस्क्राइब करूंगा। और यकीनन इसके अंदर एस एन टू मैकेनिज्म से रिलेटेड भी बात आएगी, तो उससे रिलेटेड भी मैं आपको इंशाल्लाह सारी बातें क्लियर करूंगा। और जो जो क्वेश्चंस हमारे जहन में आ सकते हैं वो सारी बातें मैं आपको, या वो क्वेश्चंस भी मैं आपके सामने क्लियर कर दूंगा, ठीक है। तो टॉपिक का नाम क्या है? Preparation of ether by dehydration of alcohol, ठीक है। डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल ये एक तरीका है जिसकी मदद से आप ईथर की सिंथेसिस कर सकते हैं, ठीक है। ईथर क्यों करते हैं ये सारी बातें भी मैं इंशाल्लाह क्लियर कर दूंगा। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो विलियमसन पर होगा। इसके बाद जो है उसका लास्ट वे होगा कि जिसके अंदर सारी जो है खिचड़ी बनाई जाएगी कि और और क्या तरीके हो सकते हैं जिसके तरीके से जिस तर, जिसके ज़रिए से हम जो है ईथर को सिंथेसाइज कर सकते हैं, ठीक। तो आज का बहुत इंपॉर्टेंट होगा, बहुत आसान है। मैं समझता हूँ कि हम कहते हैं ना कि हलवा है, ये हलवे को जिस तरह मुश्किल है बोलना, इससे आसान ये है कि आप इसको अच्छे तरीके से समझ लें, ठीक है। कुछ भी नहीं है, एक मरतबा देखेंगे ना खाली तो आपको इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। Preparation of ether by dehydration of alcohol, ठीक है। अब आज कोशिश करता हूँ मैं, काफ़ी टाइम के बाद जो है आपके सामने मैं इसको लेकर कैमरे के सामने आ गया हूँ, तो कोशिश तो ये है कि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए, ठीक है। टॉपिक का नाम मैंने क्या बताया? Preparation of ether. बार बार मैं बात को रिपीट कर रहा हूँ, थोड़ा सा मैं तरीका भूल गया हूँ, ठीक है ना, अपनी पढ़ाई में लग गया था इस वजह से। अच्छा जी, तो टॉपिक का नाम है हमारा प्रिपरेशन ऑफ कोशिश तो ये है कि एक ही बोर्ड के अंदर सारा आ जाए। प्रिपरेशन Of Ether, अच्छा बाय डिहाइड्रेशन, अल्लाह करे नज़र भी आ रहा हो आपको, बाय Dehydration Of Alcohol। यार इसकी कुछ शराइत हैं, कुछ कंडीशंस हैं, उन कंडीशंस को सामने रखना है हमने, ठीक है। अगर मैं कोशिश करता हूँ पहले जो है ना मैं रिएक्शन इसका बताता हूँ, रिएक्शन के बाद जो जो इसकी कंडीशंस हैं वो मैं इसको एक जगह पर लिख दूंगा, ठीक है, और उनको सारी चीज़ों को समझाऊंगा। पहले हम इसके रिएक्शन करना समझेंगे, फिर इसके बाद कंडीशन को हम एक जगह पर लिखेंगे, उसको आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है, अगर हो सके, फिर हम इसका मैकेनिज्म कर लेंगे, ठीक है। कोशिश ये कि एक ही बोर्ड के अंदर सारा हो जाए, इतना बड़ा बोर्ड है, ठीक है, और राइटिंग भी थोड़ी बहुत छोटी छोटी कर रहा हूँ, अल्लाह करे आपको सही तरीके से नज़र आ रहा हो, ठीक। Preparation Of Ether by dehydration of alcohol. यार पहले तो हम थोड़ी सी ये बात कर लेते हैं कि डिहाइड्रेशन क्या होती है। ये तो वैसे देखा जाए तो एक बीमारी का भी नाम है। डिहाइड्रेशन मीन्स कि वाटर की कमी कर देना, ठीक है, वाटर को रिमूव कर देना, ठीक है, रिमूवल ऑफ वाटर, ठीक है, रिमूवल ऑफ एको वाटर एक ही बात है। तो dehydration means removal of water. अब कहाँ से करना है? अल्कोहल में से करना है, ठीक है। अल्कोहल आपके सामने रखा हुआ है, अल्कोहल मीन्स कि यहाँ पर जैसे कि हम यूज़ कर लेंगे इथेनॉल यूज़ करेंगे। अब इथेनॉल में से आप क्या कर लें, वाटर को निकाल लें, वाटर मॉलिक्यूल को निकाल लें तो ईथर बन जाएगा। बात थोड़ी सी अजीब सी है कि यार वाटर मॉलिक्यूल निकाल देंगे अल्कोहल में से, जैसे कि एक हम समझते हैं यार टॉपिक समझते हैं ना, रट्टा तो नहीं लगाना ना। तो ये देखें, एक मैं आपके सामने बनाता हूँ सी टू एच फाइव, ठीक है, सी टू एच फाइव को इस तरीके से कुछ लिख लेते हैं, C H two C H two O H, ठीक है, एन एच। कैसे? आपको पता है कि C H three C H two O H, ठीक है, यानी कि आपको पता है ना C two H five O H, C two H five O H, ठीक है, ये ईथर आपके सामने आ गया, इथेनॉल आ गया, अल्कोहल की एक टाइप आ गई आपके पास। अब इसमें से अगर आप निकाल देते हैं किसको, ये आप अगर निकाल देते हैं वाटर मॉलिक्यूल को, तो यार वाटर मॉलिक्यूल को निकाल रहे हैं तो आपके पास तो इथीन बन रहा है, ठीक है ना, इथीन बनेगा आपके सामने, ईथर तो नहीं बन रहा। तो यही है, कुछ कंडीशन है, उन कंडीशन को सामने रखेंगे तो आपको बात समझ में आएगी, वरना तो फिर आप इथीन की तरफ जाएंगे अगर आपके सामने ऐसा रिएक्शन आ गया, ठीक है। तो या फिर ऐसा कोई आ गया वर्ड किया Dehydration Of Alcohol का क्या रिजल्ट आएगा, तो आप लिख देंगे इथीन, क्योंकि आपने फ़ौरन इस तरह का स्ट्रक्चर बनाया, ये आपने वाटर मॉलिक्यूल निकाला, इथीन बन गया आपके सामने। तो बहरहाल ये सारी बातें मैं आपके सामने इंशाल्लाह डिस्कस करूंगा, ठीक है। बस इतना समझ में आना चाहिए कि यार अल्कोहल में से वाटर मॉलिक्यूल निकालना है, किस तरीके से निकालना है, किन कंडीशन को सामने रखते हुए निकालना है, ये काम मेरा है, ठीक है, मैं आपको अच्छे से समझा दूंगा। तो प्रिपरेशन Of Ether, ईथर को सिंथेसाइज करना है, पहला तरीका है, वो तरीके का नाम क्या है, बाय Dehydration Of Alcohol। मैं इसको अंडरलाइन कर रहा हूँ, ठीक है, बाय Dehydration Of Alcohol। इसका रिएक्शन पहले कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि आपको पता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर महज है क्या, रिएक्शन, कंडीशन, मैकेनिज्म, ठीक है। रिएक्शन को समझना है, रिएक्शन के हो क्या रहा है तो वो मैकेनिज्म समझा देगा, और कुछ शराइत हैं तो भाई इसको रखना है सामने, और उसके साथ साथ वो कंडीशन हम लिख देंगे, और कंडीशन के पीछे भी रीज़न होता है वो मैं, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अब रिएक्शन आपके सामने आ गया, रिएक्शन आया नहीं मतलब रिएक्शन की हेडिंग आ गया आपके सामने। रिएक्शन क्या हो रहा क्या है भाईजान, बात यह है कि आप यहाँ पर ले लें अल्कोहल को, ठीक है, अल्कोहल तो एक मेन चीज़ है ना, अल्कोहल को आप ले लें यहाँ पर, जैसे कि मैं कोई ख़ास टाइप ही लिख देता हूँ, ठीक है, आर ओ एच नहीं लिखता, अल्कोहल को एक कोई टाइप लिख देता हूँ, जैसे कि इथेनॉल में लिख देता हूँ यहाँ पर C two H five O H, ठीक है, C two H five O H. अच्छा जी, याद रखिएगा ये बात मैं बता रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर एसिड कैटलाइज, देखें डिहाइड्रेशन आप अगर करते हैं ना, किसी भी कंपाउंड की डिहाइड्रेशन आप कर रहे हैं तो यकीनन कोई ना कोई तो कैटलिस्ट यूज़ होगा ना। आप या तो एसिड कैटलिस्ट के ज़रिए से डिहाइड्रेट करेंगे या फिर आप बेस कैटलिस्ट के ज़रिए से डिहाइड्रेट करेंगे, ठीक है ना। आपके जिस्म में भी अगर वाटर की कमी होती है तो किसी ना किसी कैटलिस्ट की वजह से वाटर की कमी होती है, या तो वो एसिड कैटलिस्ट होता है या तो वो बेस कैटलिस्ट होता है। यहाँ पर सीन ये होगा कि अल्कोहल है, अब अल्कोहल तो खुद एक बेसिक कंपाउंड है, है कि नहीं है? आप अल्कोहल को एज अ बेस यूज़ करते हैं, अल्कोहल को एज अ न्यूक्लियोफाइल यूज़ करते हैं, अल्कोहल को आप एसिड के तौर पर यूज़ नहीं करते नॉर्मली, ठीक है, वो अलग बात है कि हम इसके ऊपर मज़ीद डिटेल में नहीं जाते, लेकिन अल्कोहल जो सामने देखते हुए आपको जो नज़र आएगा वो क्या होगा कि आप एज अ बेस आपको नज़र आ रहा होता है, ठीक है। अब अल्कोहल में से आप क्या कर दें, तो जब ये बेस है इसको आपने डिहाइड्रेट करना है तो यकीनन कोई ना कोई एसिड लाएंगे ना, एसिड लाएंगे, एसिड बेस पर या बेस एसिड पर ये करके न्यूट्रल हो जाएगा और आपके सामने ईथर आ जाएगा, ठीक। काम मेरा है, मैं समझा दूंगा, लेकिन बस मकसद ये है कि एसिड कैटलाइज, और आपके जहन में आए कि यार एसिड कैटलाइज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यार ये बेस है, एसिड के ज़रिए से इसको डिहाइड्रेट करेंगे न्यूट्रल हो जाएगा, सही है ना, बेस बेस तो रिएक्ट नहीं कर पाएगी, ठीक। अच्छा, तो ये आपके सामने आ गया अल्कोहल आ गया, जिसको मैंने यहाँ पर इथेनॉल की टाइप में, इथेनॉल की फॉर्म में लिखा हुआ है। अब आपने क्या किया, सल्फ्यूरिक एसिड को ले लें, ठीक है, सल्फ्यूरिक एसिड लेकिन कंसंट्रेटेड, ठीक है, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड आपने ले लिया। अच्छा जी, और कुछ स्पेसिफिक टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर लिख नहीं रहा हूँ मैं, खाली स्पेसिफिक टेम्परेचर लिख रहा हूँ, बाकी ये काम मेरा मैं बता दूंगा आपको इंशाल्लाह मैकेनिज्म के अंदर। स्पेसिफिक टेम्परेचर है, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड है, acid catalyse dehydration of alcohol है, पूरा नाम अब हम यूँ कहेंगे। एसिड कैटलाइज क्यों है, सवाल के जवाब मैं दे चुका हूँ आपको, ठीक है। ये है आपके पास बेस की फॉर्म में है, तभी एसिड आ रहा है और उसको न्यूट्रल करके ईथर की फॉर्म बना रहे हैं। अब आपको पता है कि आपके पास क्या बनने वाला है, ईथर बनने वाला है। ईथर को जैसे कि C two H five O C two H five. अब आपके जहन में सवाल आएगा कि यार सारी बातें बात आपकी मान लेते हैं हम, ठीक है, आप अगर मुझसे यूँ कहेंगे यार आपकी सारी बातें मान लेते हैं, लेकिन अब आप यूँ बताएं कि इसका कि सेकंड यूनिट कहाँ से आया, एक यूनिट तो ये है, तो इसमें परेशान वाली बात क्या है, दो लगा दूँ, ठीक है ना, अपनी तरफ से नहीं लगाया भाई, ये होता है, ठीक है ना। तो आपके पास आ गया टू टाइम्स इथेनॉल, ठीक है, आपने सल्फ्यूरिक एसिड के साथ इसको रिएक्ट करवाया एट स्पेसिफिक टेम्परेचर पर, ठीक है, आपके पास आ गया ईथर आ गया। इस ईथर का नाम क्या है, di ethyl ether, di ethyl ether, ठीक है, ईथर सॉरी, और इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या लिख देते हैं, ई टी टू ओ। बहुत ही अच्छा बेहतरीन सॉल्वेंट है ये, बार बार यूज़ होगा। ई टी टू ओ लिखा हुआ होगा तो डाई इथाइल ईथर, ठीक है, ओ मीन्स ईथर फॉर्म है, डाई ई टी यानी डाई इथाइल है, ठीक है। और साथ ही से तो नाम आ गया आपके सामने। कॉमन नेम अगर कोई पूछे तो कॉमन नेम तो आपके सामने मैंने बता चुका हूँ, ठीक है, लेकिन अगर इसका I U P S C name पूछे कोई तो आई यू पैक नेम इसका आता है इथॉक्सी इथेन, ठीक है। अच्छा, ये इसके वैसे कॉमन नेम के अंदर, सॉरी I P S C name के अंदर इसका क्या होता है, एल्कोक्सी एल्केन होता है, ठीक है।
अब एल्कोक्सी किसको बनाना है और अल्केन किसको बनाना है, तो आसान से एक मतलब एक जहन में रखने के लिए कि एल्कोक्सी के साथ हमेशा कोई छोटी सी ब्रांच आएगी, ठीक है। जैसे कि अगर आपके पास मिथाइल लगा हुआ है एक साइड पर, एक साइड पर आपके पास प्रोपेन लगा हुआ है, ठीक है, तो आप कहेंगे मिथॉक्सी प्रोपेन, प्रोपॉक्सी मीथेन नहीं कहेंगे, ठीक है। पेरेंट उसको रखते हैं जो बड़ी ब्रांच हो, पेरेंट, ठीक, यानी असल। ये मैं इसके ऊपर बहुत बड़ी बात की हुई है, मतलब बहुत डिटेल में बात की है इसके ऊपर। रिएक्शन आ गया बहुत ही आसान सा, मैंने स्पेसिफिक लिखा हुआ है क्योंकि मेरा काम है मैकेनिज्म के अंदर, इंशाल्लाह आपको बातें क्लियर करूँगा। अच्छा, अब हम बात करते हैं, चलो यहाँ पर बात करते हैं थोड़ी बहुत कि यार ये स्पेसिफिक टेम्परेचर से क्या मुराद है। अगर यहाँ पर स्पेसिफिक की थोड़ी सी डेफिनेशन कर देते हैं हम यहाँ पर कि देखें आपके पास स्पेसिफिक का मतलब ये कि यहाँ पर हमने कोई ख़ास टेम्परेचर रखना है, वो टेम्परेचर कितना है 413 केल्विन, ठीक है। या फिर आप यूँ भी कह सकते हैं कि यार ये जो है ना आपका जो टेम्परेचर हो वो 110 से लेकर 130 तक हो, ठीक है, 140 तक हो, चलता है, कोई बात नहीं है, ठीक, लेकिन 150 या 150 से अबव ना हो। मेरी बात समझ में आ रही है? 110 से लेकर 130 140 तक हो, 150 तक भी ना हो, 150 खुद भी ना हो, 150 से ऊपर भी ना हो। मेरी बात समझ में आ रही है? ये टेम्परेचर है, ये टेम्परेचर क्या मैं इसको मैंने कहा था स्पेसिफिक टेम्परेचर, ठीक। एक बार याद रख लें, चलिए ये कर लें आप, ठीक है, आप एक ही याद रख लें 140, अक्सर 140 करते हैं आप, 140, 140 सेंटीग्रेड, ठीक, 140 सेंटीग्रेड या फिर 413 केल्विन, कोई भी अगर आपने, वैसे हम केमिस्ट्री के अंदर केल्विन के अंदर ही काम कर रहे होते हैं, चाहे कोई सी भी केमिस्ट्री आप पढ़ें, फिजिकल पढ़ें, ऑर्गेनिक पढ़ें, इनऑर्गेनिक पढ़ें। 413 केल्विन जो कि हमारा स्पेसिफिक टेम्परेचर मैंने कहा, तब आपके पास क्या फॉर्म होगा, तब आपके पास फॉर्म होगा ये डाई इथाइल ईथर या फिर इथॉक्सी इथेन। और अगर आप यहाँ पर टेम्परेचर अपना चेंज कर देते हैं, जो कि हम कहेंगे कि नहीं करना है, अगर आपने ईथर बनाना है तो ये नहीं करना है, अगर ईथर नहीं बनाना है कुछ और बनाना है, या अगर आपने ये काम कर दिया, ठीक है, 443 केल्विन, सॉरी 443 केल्विन, यानी कि 30 टेम्परेचर अगर आपने बढ़ा दिया, 30 केल्विन या 30 सेंटीग्रेड एक ही बात है, यानी कि 170 सेंटीग्रेड अगर आपने कर दिया तो आपके पास फिर ये नहीं बनेगा, बल्कि आपके पास फिर क्या बनेगा, यहाँ से चले मैं एरो करके बनाता हूँ, फिर आपके पास ये बनेगा। ये क्या आपको पता है, इथे, इथीन, ठीक है, ये जो आपके पास बन रहा है ये है इथीन, ठीक है, ये नहीं समझिएगा अल्कोहल नहीं, मैंने पहले बना दिया था इथीन, ठीक है, इथीन ये। अगर 443 सेंटीग्रेड अगर आप रखते हैं तो आपके पास इथीन बनेगा, 413 सेंटीग्रेड रखते हैं आपके पास तो आपके पास ये चीज़ बनेगी। क्या रीज़न है, ये काम मेरा है, मैं बता दूंगा आपको, ठीक है, थोड़ा सा सब्र करें, रीज़न तो इंशाल्लाह बातें सारी आ जाएंगी। तो अच्छा, और दूसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, जो मैंने अक्सर देखा है कि नहीं बताई जाती है, कि यार ये जो डिहाइड्रेशन Of Alcohol है ना, ये वाला जो तरीका है डिहाइड्रेशन Of Alcohol, और डिहाइड्रेशन किस तरीके से करनी है, acid catalyse dehydration Of Alcohol. यहाँ पर आपके पास सिमेट्रिकल ईथर बनेगा, सिमेट्रिकल ईथर बनेगा, अनसिमेट्रिकल ईथर नहीं बनेगा। सिमेट्रिकल ईथर के लिए लाजमी है कि आप 1 डिग्री अल्कोहल का यूज़ करें, रिएक्टेंट के अंदर 1 डिग्री अल्कोहल आप यूज़ करें, 2 डिग्री 3 डिग्री यहाँ पर नहीं चल पाएगा, ठीक है। बहुत ही ये स्पेसिफिक वे के अंदर आपने काम करना होता है, बहुत ही आपके लिए जो है ना बाउंड्रीज़ हैं इसके अंदर। ये वाला जो तरीका है ना, इसमें बहुत ज़्यादा बाउंड्रीज़ हैं कि यार इसके अंदर रहते हुए काम करना है, आगे जाओगे तो काम ख़राब हो जाएगा। 413 के अंदर काम करना है, 443 में गए या 413 से ऊपर चले गए तो काम ख़राब हो जाएगा।
आपके पास जो है वन डिग्री अल्कोहल होना चाहिए, वन डिग्री से ऊपर गए, सेकंड या थर्ड पर गए तो काम ख़राब हो जाएगा, ठीक है। सिमेट्रिकल बनेगा, सिमेट्रिकल बनाने के लिए लाजमी है कि वन डिग्री करो, ठीक है। अनसिमेट्रिकल इसके ज़रिए से नहीं बन सकता है, विलियमसन के ज़रिए से बन सकता है। क्या रीज़न है ये भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन मैकेनिज्म के अंदर, ठीक है। तो ये जो है, अच्छा अब यहाँ पर कुछ बातें मैं यहाँ पर लिख दूँ थोड़ी सी, ठीक है। और दूसरी बात ये कि यहाँ पर हम S N two mechanism follow करेंगे। आपको पता है एस एन टू मैकेनिज्म क्या होता है, बाय मॉलिक्यूलर न्यूक्लियर सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। ये कहलाता है बाय मॉलिक्यूलर न्यूक्लियर सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, एक ही बात है। तो एस एन टू मैकेनिज्म यहाँ पर फॉलो होगा, और एस एन टू मैकेनिज्म जिस कंपाउंड के अंदर हो रहा हो ना, लाजमी है कि वो वन डिग्री होना हो, ठीक है। वन डिग्री को वहाँ पर प्रेफर किया जाता है टू और थर्ड के मुकाबले में, ठीक है। तो वन डिग्री हो यहाँ पर, तो इसीलिए मैंने कहा कि वन डिग्री रिएक्टेंट के अंदर आपके पास अल्कोहल होना चाहिए। ये जो अल्कोहल है ना, अल्कोहल, इसके अंदर होगा एस एन टू मैकेनिज्म, और जिसके अंदर एस एन टू मैकेनिज्म हो उसके लिए लाजमी है कि वो वन डिग्री हो, तो इसके अंदर अच्छे तरीके से काम हो पाएगा। एक तो वन डिग्री हो, और एक और दूसरी बात ये कि वो स्मॉल कंपाउंड हो। स्मॉल कंपाउंड का मकसद क्या है यार, ये बातें मैकेनिज्म के अंदर अच्छे समझ में आ जाएगी। हम इस बात, इन बातों को पहले समझेंगे, फिर इसके बाद हम इसको नोट कर लेंगे एक जगह पर, ठीक है। बात समझ में आ गई है? ये स्पेसिफिक टेम्परेचर था। अब मैं मैकेनिज्म पर आता हूँ, ठीक है। मैकेनिज्म में इंशाल्लाह आपको अच्छे तरीके से समझाता हूँ, फिर आपको बातें हम खुद ब खुद निकालेंगे। मैं समझता हूँ कि अगर मैंने समझा दिया तो आप बातें खुद लिख लेंगे, नोट कर लेंगे आप खुद ब खुद। जब मैं कह रहा हूँ ना तो इंशाल्लाह आप छोटे छोटे से अल्फाज, स्मॉल स्मॉल कंपाउंड हो, स्मॉल कंपाउंड का मतलब क्या है कि उसमें हिंड्रेंस ना हो, रुकावटें ना हो उसके अंदर, उर्दू के अंदर, ठीक। अच्छा जी, मैकेनिज्म के अंदर क्या सीन है, आपने करना क्या है कि, अच्छा वैसे एक बात अगर आपको याद हो, मैंने कई मरतबा ये बताया या फिर आपने किसी न किसी टीचर से ये बात पढ़ी होगी, ठीक है, कि इसके अंदर जो है ना रिएक्शन के अंदर सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का पता होना चाहिए कि यार इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, और ख़ास तौर पर अगर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ लो तो कार्बन और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का अगर आपको पता है ना कि भाई किसकी ज़्यादा है किसकी कम है, कार्बन की कम है और ऑक्सीजन की ज़्यादा है, तो बस ख़त्म कहानी, आप आराम से मैकेनिज्म को क्लियर कर सकते हो, समझ सकते हो, ठीक है। अच्छा जी, ये आपके सामने आ गया सी एच टू, मैं यहाँ पर लगा दूँ इसको C H two, C H two O H, ठीक है। चलिए यहाँ पर सी एच थ्री लगा देते हैं, ख़त्म कहानी, ठीक है। ये आपको पता है कि इथेनॉल है, मैंने कहा था इथेनॉल ही दिया हुआ था, इसी को समझा रहा हूँ मैं। अच्छा जी, आपने लेना है सल्फ्यूरिक एसिड। अब यार सल्फ्यूरिक एसिड का काम क्या होता है, क्या करता है ये सल्फ्यूरिक एसिड का काम क्या होता है, ये आपको देता है यानी H plus from H two S O four, ठीक है, कंसनट्रेटेड। अच्छा जी, अब सल्फ्यूरिक एसिड का काम क्या होता है, उसके ज़रिए से आपको चाहिए होता है एसिडिक हाइड्रोजन, ठीक है ना। सल्फ्यूरिक एसिड से आपको चाहिए होता है एसिडिक हाइड्रोजन। साथ ही साथ आपको ये भी पता है कि आपने वन फोर्टी सेंटीग्रेड पर काम करना है, इससे ऊपर नहीं जाना है। रीज़न मैं बता दूंगा, लेकिन आपने बस ये बात याद रखनी है, ठीक है। वन फोर्टी सेंटीग्रेड पर काम करना है, आगे नहीं जाना है। अब सीन ये है यहाँ पर कि ये जो हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन इटसेल्फ तो कुछ नहीं कर सकता ना, खुद प्रोटॉन ही है। तो ये जो ऑक्सीजन है ये जाकर क्या करता है, इसके पास दो लोन पेयर हैं, ये एक लोन पेयर कर देता है इस पर डोनेट, अब जब ये डोनेट कर देगा तो क्या हो जाएगा, कंपाउंड यहाँ पर डबली बॉन्डेड हो जाएगा, यानी कि इसके ऑक्सीजन जिसके अभी फिलहाल दो बॉन्ड बने हुए ट्रिपल बॉन्ड हो जाएगा, ठीक। ये तो मतलब पुरानी सी बात है ना, कोई इतना कोई खास नहीं है। आगे चलो, जहाँ पर रीजन टाइप आएगा मैं आपको समझा दूंगा। अब जब ये इस तरह होता है तो आपको पता है कि ऑक्सीजन पर क्या आ जाता है, पॉजिटिव चार्ज आता है। अब ऑक्सीजन जिस पर भी पॉजिटिव आई है, जिस पर भी नेगेटिव आए, अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए क्या होता है कि न्यूट्रल करना पड़ता है, ठीक है। स्टेबल तो वो इतना जो न्यूट्रल होता है, जैसे कि आपको पता है कि हीलियम गैसेज, ठीक है, हीलियम हो गया, ये आपका नियॉन हो गया, क्रिप्टन हो गया, आर्गन हो गया, ये सारे के सारे क्या हैं, ये स्टेबल है, क्यों? क्योंकि न्यूट्रल है, ठीक है। तो ये भी आपके पास न्यूट्रल बनने के लिए क्या करता है, चाहे पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, अभी फिलहाल ये ऑक्सोनियम आयन है, ये अपने आप को न्यूट्रल बनाने के लिए क्या करेगा कि कार्बन से अपने पास इलेक्ट्रॉन खींचेगा, क्योंकि इसको इलेक्ट्रॉन की कमी हो गई है, और कमी खत्म करने के लिए क्या होगा कि इलेक्ट्रॉन इसके पास आ जाए। तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा अपने पास, इसका इलेक्ट्रॉन, कार्बन का इलेक्ट्रॉन जाएगा इसके पास, फिर कार्बन अपने आप को स्टेबलाइज करने के लिए क्या करेगा, हाइड्रोजन को अपने पास खींचेगा। तो बहरहाल इतना आप समझिए कि कार्बन से ऑक्सीजन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन अपने पास खींचेगा, विड्रॉइंग होगा, ठीक है। ऑक्सीजन अभी फिलहाल क्या करेगा, विड्रॉइंग ग्रुप, इलेक्ट्रॉन को अपने पास खींच रहा है, ठीक। तो मीन्स के ऑक्सीजन की तरफ ये जो कार्बन और ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है, ठीक है, ये जो कार्बन और ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है, इसमें क्या होगा कि ऑक्सीजन की साइड पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हाई होगी एज कंपेयर टू कार्बन के। कार्बन की तरफ क्या होगी, इलेक्ट्रोपॉजिटिव बन जाएगा अभी फिलहाल, ठीक, और ऑक्सीजन के मुकाबले में वैसे ही वो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कंपाउंड है। तो अब ये सीन होगा कि कार्बन हो जाएगा थोड़ा थोड़ा सा नेगेटिव, थोड़ा थोड़ा सा पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि जिसको हम कहते हैं पार्शियली पॉजिटिव या डेल पॉजिटिव। पार्शियली मीन्स कि हल्का हल्का इसके ऊपर पॉजिटिविटी आती रहेगी, तो इसको हम कह देते हैं यहाँ पर ये बन जाएगा आपके पास पार्शियली पॉजिटिव। अब इसकी ज़रूरत को कौन पूरा करेगा, इसकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए दूसरा कंपाउंड यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। मैं यहाँ पर कहाँ से लगाऊँ, यहाँ लिखता हूँ, ठीक है, ये कंपाउंड मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है। दूसरा आ जाएगा, कौन आ जाएगा, दूसरा आपके पास एक इथेनॉल आ जाएगा। मैंने कहा था ना दो यूनिट यूज हो रहे हैं, दो यूनिट यूज हो रहे हैं, एक यूनिट ने हाइड्रोजन पर अटैक करके अपना जो है ऑक्सोनियम आयन बना लिया। ऑक्सोनियम आयन बना तो उसने अपने आप को स्टेबल करने के लिए कार्बन से इलेक्ट्रॉन को खींचे, जिसकी वजह से इस पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो हाई हो गई, लेकिन कार्बन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी काफ़ी लो हो गई, इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो गया वो आहिस्ते आहिस्ते। अब उसकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए एक और यूनिट आ गया, जिस इथेनॉल का एक और यूनिट आ गया। यहाँ पर भी क्या सीन होगा कि ये क्या करेगा, इसकी ज़रूरत को पूरा करेगा। कार्बन तो नहीं कर सकता ना यार, कार्बन के मुकाबले में यहाँ पर ऑक्सीजन मौजूद है, तो ऑक्सीजन ही जाकर अटैक करेगा ना इस पर। ऑक्सीजन क्या करेगा, जाकर इस पर अटैक करेगा और इसके साथ बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा। ये इसके साथ अटैक करेगा और ये वाला बॉन्ड ऐसे से टूटेगा। यह कहलाती है ट्रांजिशन स्टेट। अगर आपको याद हो SN2 मैकेनिज्म के अंदर क्या होता था कि दो मॉलिक्यूल क्या करते आपस में रिएक्ट करते थे, ठीक है, और इस तरह रिएक्ट करते कि देखें आपको याद होगा कि हम नॉर्मली क्या करते थे, जो है SN2 मैकेनिज्म के अंदर, SN2 मैकेनिज्म की अब थोड़ी सी हम यहाँ पर बात कर लें, फिर हम यहाँ पर दोबारा आएंगे, ठीक है। SN2 मैकेनिज्म क्या होता है? Bimolecular nucleophile substitution reaction या न्यूक्लियर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। अब यहाँ पर सीन ये होता है कि दो मॉलिक्यूल आपस में इंटरेक्ट करते हैं, जिसके नतीजे में क्या होता है कि आपके पास एक स्टेप ऐसा बनता है जिसको हम कहते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, जो कि स्लो स्टेप होता है, जिसको आप जांच सकते हैं, ठीक है, जिसकी आप स्पीड को पहचान सकते हैं। उसकी स्पीड क्या होती है मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन पे, अगर आपको पता है, नहीं तो फिर मुझे पूछिएगा, मैं इंशाल्लाह आपको बता दूंगा नेक्स्ट टाइम, ठीक है। SN2 मैकेनिज्म के अंदर क्या होता है कि एक रेट आता है जिसको हम कहते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, ठीक है। एक ऐसा स्टेप होता है जिसको हम कहते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, जिसके स्पीड को आप आसानी से पहचान सकते हैं, और वो आपके पास स्टेट कहलाती है ट्रांजिशन स्टेट। ट्रांजिशन स्टेट के अंदर होता कि अगर आपको बातें नहीं समझ में आ रही तो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये एक कंपाउंड है, मैं इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर बनाता हूँ, ठीक है। C two H five O H, बहुत छोटा सा बना रहा हूँ ताकि आपको जो है ना बात समझ में आए, खोल कर नहीं बना रहा। C two H five O H, अच्छा जी, इसको हम यूँ करते हैं C two H five O H, समझाने के लिए मैं महज समझाने के लिए इस तरह किया, देखिए आप इस तरह नहीं कीजिएगा, समझाने के लिए इस तरह कर रहा हूँ मैं, ठीक है, या बल्कि इसके डबल बॉन्डेड भी मैं यहाँ लगा रहा हूँ, ठीक है, एक ही बॉन्ड लगाया। अच्छा, C two H five O H समझिएगा इसको, ठीक है। नेक्स्ट आपके सामने यहाँ पर क्या है, एक मिनट, एक बात समझ में आ रही? अच्छा जी, इसने जब इस पर अटैक किया था, इसने जब इस पर अटैक किया तो अटैक करने के बाद इन दोनों के दरमियान इस तरह का बॉन्ड बन गया जो अभी वर्किंग में, यार बात को समझना थोड़ा सा, बात समझानी है यहाँ पर मकसूद है कि SN2 मैकेनिज्म हम कहते हैं कि अप्लाई हो रहा है, कैसे हो रहा है ये मैं दिखाना चाह रहा हूँ आपको कि ये ट्रांजिशन स्टेट आ गई है कि इसके अंदर क्या हो रहा है कि एक मॉलिक्यूल निकलना चाह रहा है और एक मॉलिक्यूल जुड़ना चाह रहा है। जो निकलना चाह रहा है वो आपके पास क्या है, वो वाटर मॉलिक्यूल की फॉर्म में निकलना चाह रहा है, जो कि ऑक्सोनियम आयन बन चुका है, ये रहा ऑक्सोनियम आयन बन चुका है। और एक है जो इस पर अटैक करना चाह रहा है जो कि एज अ बेस है, एज अ न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफाइल कहेंगे इसको, क्योंकि आपको पता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है ना ये, ठीक है, और बायोमोलिकुलर है। तो बायोमोलिकुलर किस तरह, एक मॉलिक्यूल और दूसरा मॉलिक्यूल, ये पूरा का पूरा ये दूसरा मॉलिक्यूल है। बायोमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, यानी कि एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है जो कि सब्स्टिट्यूट हो रहा है, यानी अपनी किसी को और को हटाकर उसकी जगह पर खुद लग रहा है। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? ये कंपाउंड आ रहा है या एक न्यूक्लियोफाइल आ रहा है, ये लग रहा है किसकी जगह पर, इसकी जगह पर लग रहा है। बेशक इन दोनों की आपके पास ज्योमेट्री अलग अलग आ रही है, लेकिन है तो उसी की जगह ना यार, ठीक है, है तो उसी के मतलब बॉन्ड था ना, उसको तोड़ रहा और खुद लग रहा है, ठीक है, एक की जगह पर दूसरा लग रहा है। अब यहाँ पर टेम्परेचर भी समझाऊंगा कि टेम्परेचर क्या, क्यों हमने कहा कि 413 होना चाहिए, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए, इससे कम भी नहीं होना चाहिए, ये भी याद रखने की बात है। इससे कम पर क्या बनता है लास्ट में बता दूंगा। ये आपके पास आ गया अल्कोहल है जो कि इधर न्यूक्लियोफाइल है, ठीक है। ये न्यूक्लियोफाइल क्या कर रहा है, यहाँ पर अटैच हो रहा है और इसको यहाँ से निकाल रहा है, ये क्या हो रहा है, बॉन्ड बन रहा है, ये बॉन्ड बन रहा है और ये बॉन्ड टूट रहा है। बात समझ आ रही नहीं आ रही? इसको कहते हैं रेट डिटरमाइनिंग स्टेप, और ये स्लो स्टेप होता है। इसको हम जांच सकते हैं, इसकी स्पीड को हम पहचान सकते हैं, और इसकी स्पीड बुक्स के अंदर लिखी हुई होती है। अगर आपको पता हो तो आप बताइएगा, ठीक है। मुझे ये स्पीड मालूम है, लेकिन अगर आपको नहीं पता होगी तो फिर मैं बता दूंगा, ठीक है ना। अच्छा, ये रेट डिटरमाइनिंग स्टेप कहलाता है, जिसको हम ट्रांजिशन स्टेट कह रहे होते हैं। आपको मैंने कई मरतबा बता दिया, ये रिपीट कर दिया क्योंकि काफ़ी टाइम बाद मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी यकीनन। एस एन टू मैकेनिज्म दो मॉलिक्यूल हैं, S N two mechanism follow हो रहा है, और आपको पता है कि जो न्यूक्लियोफाइल होता है ना, एस एन टू मैकेनिज्म के अंदर न्यूक्लियोफाइल पीछे से बॉन्ड बनाता है, रियर साइड से बॉन्ड बना रहा होता है, बैक साइड से, ठीक है ना। जो न्यूक्लियोफाइल आता है ना, जैसे कि ये अगर कंपाउंड है ना पूरा का पूरा, ठीक है, ये अगर पूरा का पूरा कंपाउंड है, अगर क्या मतलब है तो सही ना पूरा का पूरा कंपाउंड, तो देखिए यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल आगे से नहीं आया, न्यूक्लियोफाइल आ रहा है पीछे से आ रहा है। इसी वजह से हम कहते हैं कि भैया कि ये जो जिस पर, ये देखें ये जो कंपाउंड है ना यही वाला है, ये जो आपके सामने पूरा कंपाउंड लिखा हुआ है, मैं गंदगी नहीं मचाता यहाँ पर, ये जो कंपाउंड बना हुआ है ये यही वाला कंपाउंड है। बात समझ आ रही है? मैंने कहा था कि जिस पर S N two mechanism apply हो या जिस पर न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा तो उसके लिए लाजमी है कि वो स्मॉल कंपाउंड हो या उसके अंदर लेस हिंड्रेंस हो, साथ ही साथ वो वन डिग्री वाला हो। सेकेंड या थर्ड होगा तो काम नहीं चल पाएगा। एस एन टू मैकेनिज्म की यही सारी कंडीशंस हैं कि वन डिग्री हो तो उसको ज़्यादा प्रेफर करता है वो, और इसके लिए भी लाजमी है कि यार वन डिग्री होना चाहिए क्योंकि S N two mechanism apply होगा इस पर। मेरी बात समझ रही है? ये सारा एक चक्कर घूम रहा है, मुश्किल नहीं है। इस पर S N two mechanism apply होगा इसलिए इसके लाजमी है कि ये वन डिग्री हो, ठीक है। तो ये वन डिग्री है, साथ ही साथ स्मॉल कंपाउंड हो, ऐसा नहीं कि वो कायरल कार्बन हो या फिर ऐसा नहीं कि वो उसके अंदर कई सारे जो है इथाइल मिथाइल लगे हुए हो। इतने सारे इथाइल मिथाइल लगे हुए होंगे तो वो कैसे झगड़ा करेगा। अटैक करने वाला कंपाउंड ऑक्सीजन है, वो कैसे जो है, जैसे देखें आपको सुना होगा आपने कि यार देखें ये जो है, अच्छा जी यहाँ पर सीन क्या होता है कि न्यूक्लियोफाइल आता है, ठीक है, न्यूक्लियोफाइल आता है और आपने सुना होगा न्यूक्लियोफाइल ऐसे बुक में दिखाते हैं कि यार ये न्यूक्लियोफाइल है, ये आकर इस पर बैक से बॉन्ड कर रहा है, ठीक है, बैक से बॉन्ड बनाता है, इसके साथ बॉन्ड बनाता है और इसको यहाँ से निकाल देता है, ठीक है। और ये नॉर्मली हैलाइड होता है, हैलाइड आयन होता है जो कि आपको पता है कि फ्री जो है अच्छे लिविंग ग्रुप में, गुड लिविंग ग्रुप में आते हैं। अब ये न्यूक्लियोफाइल आकर बैक से बॉन्ड बनाता है और इसको निकाल देता है। हम कहते हैं कि यार इसका स्मॉल, इसके अंदर जो है ना हिंड्रेंस कम हो। हिंड्रेंस का मतलब क्या होता है ये मैं समझाना चाह रहा हूँ कि यार ऐसा ना हो कि ये जब इसको हटाने जाए तो ये हटा ही ना पाए, यानी कि ये यहाँ से यहाँ तक जा ही ना पाए। पहले तो सवाल ये होता है कि यहाँ पर बहुत हैवी कंपाउंड रखा हुआ हो, बहुत बड़ा ही इथाइल रखा हुआ हो, बहुत बड़ी कार्बन की चेन रखी हुई हो, तो ये यहाँ से गुजर ही नहीं पाएगा, यही इसके साथ अटैक कर जाएगा, ठीक है ना। तो ऐसा बिल्कुल ये कि यहाँ पर भी कोई लाइट कंपाउंड हो, इससे हल्का हो, यहाँ पर भी कोई लो इलेक्ट्रोनेगेटिव या इससे हल्का कंपाउंड हो, ताकि वो क्या कर सके, किसी को निकाल सके ना यार, ठीक है ना। दूसरे जो यहाँ पर मौजूद, यहाँ पर जो एलिमेंट्स है ना, उनके मुकाबले में न्यूक्लियोफाइल हैवी हो, ताकि इनके ऊपर अपना जोर दिखा सके। समझ आ रही बात नहीं आ रही? अब टेम्परेचर समझ लें कि टेम्परेचर क्यों कम रखने की बात की। देखिए बात सुनें, यहाँ पर जो है ना टेम्परेचर कम रखने की वजह क्या है, इसलिए कि आप यहाँ पर कर रहे हैं सब्सटीट्यूशन या रिप्लेसमेंट आप कर रहे हैं, ठीक है ना। जैसे कि एक बात आप समझिएगा कि हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, इसको हटा रहे हैं, ठीक है, मैं ऐसे समझाता हूँ आपको, ये चीज़ रखी हुई है, इसको हटा रहे हैं, ठीक है, इसकी जगह पर इसको हटाया, फ़ौरन इसकी जगह पर दूसरा लिया। ये जो एक मैंने हैंड दिखाया आपको, ये रखा हुआ था, इसको हटाकर दूसरा लिया, इसको कहते हैं रिप्लेसमेंट, ठीक। और इसके लिए लाजमी है कि टेम्परेचर कम हो। अब सवाल मैं आपसे करूंगा, समझिएगा। और दूसरी सूरत क्या होती है कि इसको हटा दे, ख़त्म, इसको ही हटा दें, इसको हटा दें। पहला क्या था कि इसको हटाकर फ़ौरन दूसरा कोई ले आए, दूसरा क्या है कि इसको हटा दिया, ख़त्म कहानी। तो बताइए कि ज़ोर किसके अंदर ज़्यादा चाहिए होगा, ज़ोर या टेम्परेचर या एनर्जी किसके अंदर ज़्यादा चाहिए होगी? वो ना कि जिसको आप बिल्कुल ख़त्म कर रहे हैं, ठीक है ना, इसको आप बिल्कुल जड़ से काट रहे हैं, ख़त्म कहानी, चलो ठीक है। और दूसरी पहली सूरत क्या थी कि जिसके अंदर आप इसको हटाकर इसकी जगह पर दूसरा ला रहे हैं, तो यकीनन जिसके अंदर आप एलिमिनेट कर रहे हैं, ख़त्म करना चाह रहे हैं, टेम्परेचर या एनर्जी उसके अंदर ज़्यादा चाहिए होगी, ठीक है। और जिसके अंदर आप एक ही जगह पर दूसरा ला रहे हैं, थोड़ी देर की जो कमी है उसको पूरा कर रहे हैं बाय एनर्जी, ठीक है, थोड़ी देर की जो कमी आ रही है ना उसको पूरा कर रहे हैं बाय एनर्जी। मेरी बात समझ आ रही नहीं आ रही है? तो इसी वजह से टेम्परेचर कम रखो। टेम्परेचर अगर बढ़ाओगे 413 से तो फिर क्या होगा कि वो एलिमिनेट हो जाएगा, बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसी वजह से हम कहते हैं कि अगर आपने 443 पर काम किया, 443 सेंटीग्रेड पर, 443 केल्विन पर या 170 सेंटीग्रेड पर अगर आपने काम किया तो वो एलिमिनेट होगा, सब्सटीट्यूट या रिप्लेस नहीं होगा, ठीक है। रिप्लेस करना या हल्का काम है, इसलिए एनर्जी और टेम्परेचर भी हल्का रखो एज कंपेयर टू एलिमिनेट की। बातें क्लियर हो रही नहीं हो रही? बहुत लंबा टॉपिक कर दिया, लेकिन यकीन माने बहुत काफ़ी काम की बातें मैंने बताई हैं। ओ भाई, अच्छा जी, ये समझ में आ गया। यहाँ पर हम आगे चलते हैं, SN2 मैकेनिज्म भी समझ में आ गया होगा। SN2 मैकेनिज्म में क्या होता है, दो मॉलिक्यूल होते हैं, रेट, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होता है, बैक से बॉन्ड करना होता है, 1 डिग्री होता है, ये सारी बातें मैं क्लियर कर चुका हूँ, लिख लेना इसको एक जगह पर, ठीक है। अच्छा जी, ये यहाँ पर आकर बॉन्ड बनाएगा, ये आकर टूट रहा है, इसको समझें, ये आकर यहाँ कर बॉन्ड बनाएगा, ये टूटेगा, स्टेट है ये, ये है आपके पास ट्रांजिशन स्टेट है। कहीं वीडियो रुक तो नहीं गई है, एक मिनट में चेक कर लूँ। अच्छा जी, वीडियो रुक गई थी भाई। ये आपके पास है ट्रांजिशन स्टेट, स्पीड क्या होती है मैंने कहा आप बताना, ठीक है। बहुत लंबा टॉपिक हो गया आज, माजरत के साथ, पहला ही टॉपिक था और मैंने इतनी लंबी कर दी है। अच्छा, अब जब ये निकलेगा, ये इसके साथ अटैच हो जाएगा, ठीक है, तो अब दोबारा ऑक्सीजन के पास दो बॉन्ड बने हुए थे, तीसरा बन जाएगा, तो वही ऑक्सोनियम आयन बनेगा। ये बनने दो ना, हमें तो अपना काम चाहिए। तो यहाँ पर क्या सीन हो रहा है, ठीक है, ये देखिएगा आप, ये इथाइल, ठीक है, सी टू एच फाइव, ठीक है, ओ साथ में सी टू एच फाइव ओ आपको नजर आ रहा है ना, ये सी टू एच फाइव ओ, फिर एक और नेगेटिव, अ, बॉन्ड बना दिया सी टू एच फाइव साथ ही साथ आपके सामने आ रहे हैं यहाँ पर हाइड्रोजन आए, ठीक है, हाइड्रोजन आ रहा है, क्यों, ये पहले से लगा हुआ है, दो इथाइल, दो इथाइल मैंने साइड में दिखा दी और एक हाइड्रोजन दिखा दी है। अब वापसी इसके ऊपर जो है ना पॉजिटिव आ रहा है क्योंकि इसने तीन बॉन्ड बना लिए हैं। जब इसने तीन बॉन्ड बनाए हुए हैं तो ये कोई मसला ही नहीं है। आपने सल्फ्यूरिक एसिड में से एच को निकाला था, ठीक है, तो अब वही सल्फ्यूरिक एसिड में से जो सल्फोनेट बन गया था, ठीक है ना, तो ये आकर क्या करेगा, इसको अपने पास खींचेगा, ठीक है ना, इसको अपने पास खींचेगा। और आपको पता है कि ऑक्सीजन अपना इलेक्ट्रॉन जब इसके ऊपर से खींच रहा होगा ना, क्योंकि हाइड्रोजन अभी न्यूट्रल है, हाइड्रोजन में से इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन अपने पास खींचेगा, ठीक है ना, क्योंकि इनके मुकाबले में, दोनों इथाइल के मुकाबले में हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेना आसान है, तो हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन अपने पास खींचेगा तो हाइड्रोजन हो जाएगा पॉजिटिव, सल्फ्यूरिक एसिड आएगा दोबारा अपने पॉजिटिव आयन को ले लेगा, ठीक। तो आपको पता है क्या बन जाएगा, असल कंपाउंड जो हमारी ज़रूरत थी वो क्या होगी, C two H five O C two H five. असल हमारी जो प्रिपरेशन या सिंथेसाइज जिसको करना था वो मिल चुका है। साथ ही साथ आपको पता है कि जो भी कैटलिस्ट यूज़ करते हैं वो आखिर में फॉर्म हो जाता है, ठीक है, आमतौर पर वो कैटलिस्ट फॉर्म हो जाता है। दोबारा सल्फ्यूरिक एसिड कंसनट्रेटेड आपके पास प्रिपेयर हो गया, उसको छोड़ दें, साइड पर रख दें। अब आप उसको अपना जो कंपाउंड है इसको थैली में लें और घर जाएँ, ठीक हो गया। ये सारा का सारा डिटेल थी। अब जो अगर आपने, मैंने माजरत के साथ मैंने लिखा नहीं कि यार क्या क्या करना है, बाकी मैंने बता सब दिया है कि SN2 मैकेनिज्म वगैरह, ये रेट डिटरमाइनिंग, कोई बात नहीं समझ में आई हो तो हम इस टॉपिक को तीन लेक्चर्स के अंदर अपलोड करेंगे, तो कोई बात नहीं समझ में आई तो नेक्स्ट में पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक हमने किया, मैंने आपसे स्टार्ट में कहा था कि यार जो है ना मैंने काफ़ी टाइम बात किया, इस वजह से थोड़ी सी मुमकिन है कि चेंजिंग आ गई हो, ठीक है। और दूसरी बात ये कि जो इतना बड़ा गैप आया, अगर आप चाहते हैं कि मैं अपनी रूटीन बताऊँ, क्योंकि बहुत टफ रूटीन हो गई थी इस वजह से जो है ना तो मसला बन गया था, ठीक है ना। तो आपके सामने पहला हमने अपलोड किया, अपलोड करेंगे इंशाल्लाह डिहाइड्रेशन Of Alcohol ईथर के ज़रिए से, ठीक है, ईथर के ज़रिए से डिहाइड्रेशन Of Alcohol अगर आप करते हैं, और सॉरी अल्कोहल की ईथर की <laughs> बस सही है यार, बहुत है यहाँ तक, बहुत है। अल्लाह हाफिज़, ठीक है, जज़ाकल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।